नमस्कार, Bharat Express UP देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ Akansha त्रिपाठी। इस वक्त देश में पेपर लीक का मामला लगातार बवाल मचाए हुए है। इस मामले को लेकर लगातार बवाल कटा हुआ है और neet परीक्षा में धांधली को लेकर भी छात्र सड़कों पर लगातार पहुंचे हुए हैं और परीक्षा को निरस्त करने की मांग कर रहे हैं। फिलहाल ये मामला कोर्ट में हो और neet उम्मीदवारों के एक ग्रुप ने supreme court में याचिका दायर करके नए सिरे से neet यूजी 2024 परीक्षा कराने की मांग की है। इस सब के बीच UP में सीएम योगी आदित्यनाथ ने पेपर लीक को लेकर एक बड़ा प्लान तैयार किया है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पेपर लीक माफियाओं के लिए गले का फंदा तैयार कर लिया है। UP में अब नकल माफिया और पेपर लीक माफियाओं की खैर नहीं होगी, क्योंकि UP में जल्द ही पेपर लीक को लेकर नया कानून आ रहा है और इस कानून में पेपर लीक करने वालों के खिलाफ सख्त प्रावधान किए जा सकते हैं। साथ ही UP में युवाओं को नौकरी देने के लिए परीक्षाओं की फुल प्रूफ व्यवस्था की जाएगी, जिसके बाद पेपर लीक की समस्या से निजात पाया जा सकेगा। जानकारी के मुताबिक इस कानून की बात अगर की जाए तो इसको लेकर मसौदा बनकर तैयार कर दिया गया है और जल्द ही विधानसभा में इसको लाया जा सकता है। इस कानून के तहत पेपर लीक मामले में संलिप्त दोषियों पर एक करोड़ तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है। साथ ही दोषी को उम्र कैद की सजा भी हो सकती है। इसके साथ ही इसमें यह भी प्रावधान किया जा रहा है कि अगर आरोपी पर गैंगस्टर एक्ट लगा दिया जाए तो उसके साथ ही साथ उसकी संपत्ति को भी बुलडोजर चलाकर ध्वस्त किया जाए। इस तरह के तमाम जो इसमें प्लान जो है उसमें तैयार किए जा रहे हैं। इसके साथ ही इन मामलों में दोषियों को जल्द सजा मिले इसके लिए भी लगातार कोशिश की जा रही है और इसे इसके लिए आरोपी को कोर्ट में अलग से ट्रायल देना होगा। पेपर लीक कानून के लिए सरकार ने मसौदा तैयार कर लिया है और बता दें कि प्रदेश में अभी तक अगर पेपर लीक की बात की जाए तो जो आरोपी पकड़े जाते थे उनको आसानी से जमानत मिल जाती थी और यही वजह है कि इस वजह से लोगों में बिल्कुल भी डर नहीं था। और आपको बता दें कि सख्त कानून इसमें नहीं था और साल उन्नीस सौ नवासी में बने कानून के तहत ही अभी तक राज्य में लगातार जो कार्रवाई हो रही थी वो उसी के तहत हो रही थी। इसमें एक से सात साल की सजा और दस हजार रुपए का जुर्माने का प्रावधान था। ऐसे में आरोपियों को सजा का कोई डर नहीं रहता था और वो बेबाकी से युवाओं की जिंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे थे। जानकारी के मुताबिक UP में पिछले सात सालों में आठ भर्ती परीक्षाओं के पेपर लीक हो चुके हैं। ऐसे में ये साफ पता लग रहा है कि माफियाओं के जो कि पेपर लीक कर रहे हैं उनके हौसले कितने बुलंद हैं। अगर ये प्लान जो कि तैयार किया जा रहा है, जिसको लेकर तैयारी चल रही है योगी सरकार में, अगर वो लागू होता है तो उस पर आपका क्या कहना है? क्या आपके और सुझाव हैं? आपको क्या लगता है इसमें और भी कुछ बदलाव हो सकते हैं या इसमें और भी कुछ चीज़ें ऐड हो सकती हैं? वो सभी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। फिलहाल के लिए नमस्कार।